महागठबंधन की रैली खत्म हुए अभी दो दिन हुए हैं कि एक बार फिर से गठबंधन के अंदर चर्चा होने लगी है और विधायक एक दूसरे पर आरोप लगाने लगे हैं। दरअसल दो दिन पहले ही डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और सीएम नीतीश कुमार मंच पर मौजूद थे, महागठबंधन को एकजुट करने की चर्चा कर रहे थे। लेकिन ऐसा क्या हो गया दो दिन बाद कि राजद विधायक के बयान पर जदयू ने नीतीश कुमार को आखिरी अल्टीमेट तेजस्वी यादव को आखिरी अल्टीमेटम दे दिया और कह दिया कि तेजस्वी यादव अपने विधायक को संभाल लीजिए। दरअसल सुधाकर सिंह ने एक बार फिर से बयान दिया और कहा कि नीतीश सरकार से अच्छा राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए, नीतीश कुमार को इस्तीफा दे देना चाहिए। और वहां पे राजद के साथ साथ भाजपा और जदयू के भी विधायक मौजूद थे। सदन का सत्र का पहला दिन काफी हंगामेदार नहीं रहा। आसार है कि कल से सदन का सत्र हंगामेदार रहेगा, लेकिन आज सुधाकर सिंह के बयान ने हंगामा मचा दिया और ऐसे में जनता दल यूनाइटेड के कई नेताओं ने बयान दे दिया। जदयू के नेता संजय सिंह का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से जनता दल यूनाइटेड के अंदर नीतीश कुमार को लेकर और Bihar के अंदर नीतीश कुमार को लेकर विश्वास का माहौल है, जनता उन्हें वोट देती है। राजद विधायक के ये बयान और राजद विधायक के बयानबाजी से लोग आहत हैं। तेजस्वी यादव को इस पर फैसला लेना चाहिए, जल्द से जल्द कार्रवाई होनी चाहिए। दरअसल पिछले दिनों सुधाकर सिंह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को शिखंडी कहा था और उसके बाद चर्चा शुरू हो गई थी। राजद ने नोटिस भी जारी किया था, लेकिन उस नोटिस का जवाब सुधाकर सिंह ने चार पन्नों में दे दिया। शायद राजद सुधाकर के नोटिस के जवाब को ही नोटिस नहीं कर पाई और ऐसे में एक बार फिर से चर्चा शुरू हो गया कि सुधाकर सिंह किसके इशारे पर नीतीश कुमार पर हमला कर रहे हैं। और ऐसे में अब संजय सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जो लगातार चर्चा कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में Bihar को कैसे आगे बढ़ाया जाए, लोगों को कैसे रोजगार दिया जाए, और ऐसे में सुधाकर सिंह ये अनर्गल वार्तालाप, अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, ये कहीं से सही नहीं है। सुधाकर पर नीतीश कुमार के साथ साथ उनके तमाम विधायक और एमएलसी हमलावर हैं और अब कार्रवाई की मांग हो रही है। अगर सुधाकर सिंह पर कार्रवाई नहीं होगी तो गठबंधन के लिए ठीक नहीं होगा। जदयू ने सब कुछ स्पष्ट कर दिया है और आने वाले दिनों में सुधाकर सिंह पर कार्रवाई को लेकर जनता दल यूनाइटेड के नेता लगातार अड़े रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।